Amarjeet Bhagat ने युवक कांग्रेस की राजनीति से अपने राजनैतिक जीवन की शुरुआत की। अविभाजित मध्य प्रदेश में वे युवक कांग्रेस के प्रदेश उपाध्यक्ष रह चुके हैं। इसके अलावा वे युवक कांग्रेस के सरगुजा जिला से जिलाध्यक्ष भी रह चुके हैं। जिला वनोपज संघ के भी अध्यक्ष रहे हैं एवं सदस्य लघु वनोपज संघ छत्तीसगढ़ शासन रहे हैं। Amarjeet Bhagat लगातार चार बार विधायक बन चुके हैं। 2003 में पहली बार कांग्रेस की टिकट से विधायक चुने गए थे। उसके बाद 2008 व 2013 में भी विधायक निर्वाचित हुए थे। Sitapur Vidhansabha सीट अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए आरक्षित है। 2018 में कांग्रेस की टिकट से चौथी बार फिर से Sitapur Vidhansabha से Amarjeet Bhagat विधायक चुने गए। उन्होंने अपने प्रतिद्वंदी भाजपा के प्रोफेसर गोपाल राम को हराया था। 2008-09 में वे सदस्य आचरण समिति बने छत्तीसगढ़ विधानसभा में। 2009-10 में वो सदस्य अनुसूचित जाति जनजाति तथा पिछड़ा वर्ग कल्याण संबंधी समिति नियम समिति के सदस्य बने। 2013-14 में वह सदस्य गैर सरकारी सदस्यों के विधेयकों तथा संकल्पों संबंधित समिति शासकीय आश्वासनों संबंधी समिति सदस्य बने। 2015-16 में वे सदस्य विशेषाधिकार समिति बने। 2018 में विधायक चुने जाने के बाद 29 जून 2019 को उन्होंने मंत्री छत्तीसगढ़ शासन खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति उपभोक्ता संरक्षण व संस्कृति विभाग के रूप में कार्यभार संभाला। विधानसभा चुनाव 2023 में कांग्रेस ने फिर उन पर भरोसा जताया और उन्हें Sitapur Vidhansabha से टिकट दिया। इस बार उनके सामने भाजपा के तरफ से एक पूर्व सैनिक ramkumar toppo थे। Amarjeet Bhagat ने इस बार अपनी मूंछों पर दांव लगा दिया और बोले कि हार जाऊंगा तो मूंछ मुड़वा लूंगा। वह चुनाव हार गए। अब देखते हैं आगे क्या होगा।